यहाँ इस वीडियो में हम सबसे पहले इस टॉपिक पे बात करेंगे कि जो बच्चे होते हैं माँ के पेट के अंदर, उनके गले में गर्भनाल का फंसना, यानी कि गले में पूरे राउंड राउंड से गर्भनाल लग जाते हैं, वो क्या होता है? क्या जिन बच्चों के गले में गर्भनाल फंस जाता है, इसकी ये फंसने का कारण, ये सारी जो माँ की जो कुछ गलतियाँ होती हैं वो करती हैं, जिस कारण से ही बच्चे के गले में गर्भनाल फंसता है, क्या ये बात सही है? और अगर सच है तो हमें कौन सी गलतियाँ ड्यूरिंग प्रेगनेंसी नहीं करनी है? क्योंकि कुछ लोग इस तरह के बातें करते हैं जैसे कि झाड़ू पोछा नहीं करना है, ज़्यादा झुकना नहीं है, और भी दो चार एक्टिविटियाँ हैं जो हमें बिल्कुल भी नहीं करना है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, क्योंकि वही करने के कारण बच्चे के गले में गर्भनाल फंस जाती है। और एक बार जब बच्चे के गले में गर्भनाल फंस जाती है तो हमारी जो डिलीवरी है वो normal delivery नहीं हो पाती है, वो सी सेक्शन हो जाती है। गर्भनाल फंसने का जो अगर बात किया जाए कितने राउंड, गर्भनाल कभी किसी बच्चे के एक राउंड फंसता है, एक बहुत इजीली निकल जाता है, दो राउंड उसे भी डॉक्टर इजीली निकालने की कोशिश करते हैं और वो कर भी देते हैं, लेकिन कई बार बच्चों के गले में तीन राउंड फंस जाता है, कई बार बच्चों के गले में चार राउंड फंस जाता है, जो यहाँ पे पूरा पैक फॉर्म में दिखता है। जैसे आप इन तस्वीरों के थ्रू समझ रहे हैं कि किस हिसाब से फंस जाता है और बच्चे के लिए तब सरवाइव करना कितना मुश्किल हो जाता है। तो इन सारे टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे। वीडियो बहुत ही सेंसिटिव होने वाला है और एक pregnant लेडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये देखना कि वो उनको कौन सी एक्टिविटियाँ करनी है, कौन सी एक्टिविटियाँ नहीं करनी है। गर्भनाल से रिलेटेड जितनी भी आपके मन में डाउट्स हैं, थॉट्स हैं, उन सबको मैंने इस सिंगल एक वीडियो में पिक करने की कोशिश की है, because आपके बहुत सारे कमेंट्स आते हैं तो उसी बिहाफ पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो चलिए गाइस, मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। Welcome, मैं हूँ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत एक स्वागत है इस वीडियो में। और डेली प्रेगनेंसी टिप्स की इस पे वीडियो आती है, इसलिए पहली बार अगर आए हैं चैनल पे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा। यहाँ हम सबसे पहले जानते हैं कि गर्भनाल क्या होता है। गर्भनाल वो होता है जो पूरे नाइन मंथ तक हमारे बच्चे का भरण पोषण करता है। अब यहाँ पे हम ये बात करेंगे कि गर्भनाल बच्चे के गले में क्यों फंसती है। देखिए, गर्भनाल जो है वो बच्चे के गले में बच्चे की एक्टिविटियाँ से फंसती है, लेकिन लोग कोसते हैं बच्चे की माँ को कि सारी इसकी गलती है, इसी की गलती के कारण बच्चे के गले में गर्भनाल फंसा, जबकि माँ की इसमें जीरो परसेंट गलती होती है, कोई भी गलती नहीं होती है। क्योंकि कुछ ऐसी अफवाह फैली हुई है कि आप झुक के पोछा लगाते हो, झुक के झाड़ू लगाते हो या उठते हो बैठते हो, तो इन सारी एक्टिविटियों के कारण या कुछ एक्सरसाइज करते हो जिसके कारण आपके बच्चे गले में गर्भनाल लगाते हैं, जबकि ऐसा है बिल्कुल भी नहीं।
गर्भनाल बच्चे खुद लगाते हैं, कैसे लगाते हैं वो? एक्चुअली जो माँ का पेट होता है बच्चों के लिए छोटा घर होता है, तो वो एक्टिविटियाँ करते रहते हैं माँ के पेट के अंदर। तो कभी डाउन गए, कभी अप गए, फिर से अपोजिट डायरेक्शन में डाउन अप, इस तरीके से वो मूवमेंट को लगातार कर लेते हैं, जिस कारण से गर्भनाल जो है वो उनके गले में भी फंसती है, शरीर के भी कुछ हिस्सों में वो फंसने लगती है। और यहाँ सबसे बड़ा कारण होता है गर्भनाल फंसने का। देखिए गर्भनाल दो साइज, दो तरह के होते हैं, एक होता है छोटा गर्भनाल, एक होता है बड़ा गर्भनाल। तो मेडिकल साइंस ने ये प्रूव किया है कि जो बच्चे ज़्यादा गर्भनाल फंसाते हैं अपने गले के अंदर, अपने शरीर के अंदर, उनका गर्भनाल बड़ा होता है। तो बड़े गर्भ बड़े गर्भनाल वाले बच्चे अपने शरीर में ज़्यादा लपेटते हैं उसे। जिन बच्चों का गर्भनाल छोटा होता है वो कम लपेटते हैं अपने खुद के शरीर में गर्भनाल को। अगर मैं मेरी बात बताऊं तो मेरी डिलीवरी हुई तब जाकर मैंने देखा मेरा गर्भनाल जो है वो छोटा था, ज़्यादा बड़ा नहीं था। तो मेरे बच्चे ने सिंगल एक राउंड लिया था। तो एक राउंड बहुत ही कॉमन बात है, ये बहुत सारे बच्चे एक राउंड लगाते हैं, जो कि इजीली normal delivery में निकल जाता है। निकलता तो दो राउंड भी है, तो उसमें घबराने की बात नहीं है। अब यह है कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके बच्चे ने गले में गर्भनाल लगा लिया है। वो आप जब भी अल्ट्रासाउंड करवाओगे ना एट एट मंथ पे या नाइन मंथ पे, तो आपको क्लियरिटी दिख जाएगी। अब यह है कि उसको निकालना कैसे है। देखिए गर्भनाल को नहीं निकाला जा सकता है, गर्भनाल जैसे है वैसे ही रहेगा। बच्चे ने खुद ने लगाया है तो हो सकता है कि बच्चा खुद ही अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट करके उसे निकाले, हम उसे नहीं निकाल सकते या कोई उसे डॉक्टर भी नहीं निकाल सकता। इसलिए घबराइए मत। और गर्भनाल लगाने से ऐसा नहीं कि बच्चे पे कोई मुसीबत आ जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। बच्चा बिल्कुल स्वस्थ होता है, वो डिलीवरी में प्रॉब्लम आती है। डिलीवरी आपकी जो है वो normal delivery नहीं होकर मोस्टली सी सेक्शन हो जाती है। I think guys आपके सारे डाउट को मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया। कुछ पूछना है, कुछ रह गया है तो मुझे नीचे कमेंट कर सकती हैं। Thanks for watching, तब तक के लिए bye bye and take care.